बरेली में मतगणना के दौरान लिटलतीफी से पहुंचने वाले दो खंड शिक्षा अधिकारियों पर बीएसए ने लापरवाही बरतने पर रिपोर्ट दर्ज कराई है। दोनों ही खंड शिक्षा अधिकारियों की वजह से मतगणना प्रभावित हुई थी, इसलिए उनके खिलाफ भारतीय दंड सहित लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। चार जून को परसाखेड़ा स्थित उत्तर प्रदेश राज्य भंडारण निगम में लोकसभा सामान्य निर्वाचन के अंतर्गत मतगणना की जा रही थी, जिसमें आवंटित विधानसभा पर सुबह पाँच बजे खंड शिक्षा अधिकारियों को पहुंचना था, लेकिन खंड शिक्षा अधिकारी बहेड़ी विनोद कुमार और खंड शिक्षा अधिकारी विवेक शर्मा मतगणना स्थल पर समय से उपस्थित न होकर विलंब से उपस्थित हुए, जिस कारण मतगणना कार्य प्रभावित हुआ। दोनों ही खंड शिक्षा अधिकारी ने लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम का उल्लंघन किया। इस मामले में बीएसए सहायक नोडल अधिकारी कार्मिक संजय सिंह ने दोनों के खिलाफ थाना सीबीगंज में रिपोर्ट दर्ज कराई है। गर्मी की छुट्टी में कम खर्च में पहाड़ की सैर का इरादा है तो ट्रेन से सफर करना आपके लिए उपयुक्त विकल्प हो सकता है। पूर्वात्तर रेलवे का इज्जत नगर रेल मंडल नैनीताल के नजदीकी काठगोदाम और लालकुआं स्टेशनों तक तमाम एक्सप्रेस, पैसेंजर और सुपरफास्ट ट्रेनें चला रहा है, जो सुबह से रात तक अलग अलग वक्त में बरेली से उपलब्ध हैं। बरेली से नैनीताल तक टैक्सी का किराया चार से पाँच हजार रुपए तक बनता है, लेकिन लालकुआं तक पैसेंजर ट्रेन का किराया सिर्फ पच्चीस रुपए है। इसके अलावा मेल एक्सप्रेस का पैंतालीस और सुपरफास्ट ट्रेन का किराया भी साठ रुपए है। इसके आगे नैनीताल, भीमताल, भवाली तक का सफर बस या टैक्सी शेयरिंग के जरिए सिर्फ सौ दो सौ रुपए में किया जा सकता है। इज्जत नगर रेल मंडल के जनसंपर्क अधिकारी राजेंद्र सिंह के मुताबिक गर्मी की छुट्टियों के लिए कई स्पेशल ट्रेनें चलाई गई हैं। पहले से चल रही पैसेंजर और मेल एक्सप्रेस ट्रेनों में भी यात्री काफी कम किराए में सफर कर सकते हैं। बरेली के एमजेपी रुहेलखंड विश्वविद्यालय में परीक्षा नियंत्रक को बंधक बनाने और तोड़फोड़ करने वाले समाजवादी छात्र सभा के कार्यकर्ताओं और छात्रों के खिलाफ बारादरी थाना पुलिस ने सुरक्षा प्रभारी सुधांशु की शिकायत पर एफआईआर दर्ज की गई है। सुरक्षा प्रभारी ने कुछ छात्रों पर चुनौती मूल्यांकन के फॉर्म खुलवाने के बहाने ऑनलाइन पैसे वसूलने का भी आरोप है। वहीं समाजवादी छात्र सभा के जिलाध्यक्ष अविनाश मिश्रा ने विश्वविद्यालय में आज धरना प्रदर्शन की बात कही है। सुरक्षा प्रभारी ने शिकायत की कि तीन जून को कुलसचिव एवं परीक्षा नियंत्रक कार्यालय में समाजवादी छात्र सभा के अविनाश मिश्रा, विक्रांत पाल, अभिषेक यादव, करण सिंह और बीएमएस के कई महाविद्यालयों के छात्र कार्तिक, आदर्श कुमार ने कार्यालय में तोड़फोड़, अराजकता और अधिकारियों और स्टाफ के साथ अभद्रता की। छात्रों द्वारा गाली गलौज करने के आरोप में पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर ली है।
बरेली में एक ई रिक्शा चालक के रिक्शे पर सवारी बनकर बैठे बंटी बबली ने उसे नशीली कोल्ड ड्रिंक पिलाकर उसका ई रिक्शा और हजारों रुपए, मोबाइल आदि सामान लूट लिया। उसे बेहोशी की हालत में हाईवे किनारे फेंक कर फरार हो गए। थाना प्रेम नगर क्षेत्र के ब्रह्मपुरा निवासी आसिफ ई रिक्शा चलाकर अपने परिवार का गुजारा करता है। उसकी पत्नी शहीदा खान ने बताया, गुरुवार देर शाम आसिफ ई रिक्शा लेकर घर से रोडवेज गए थे। रोडवेज से एक महिला व युवक ने फरीदपुर से लौटा फेरी के लिए सात सौ रुपए में ई रिक्शा बुक किया था। नरियावल पर जाने के बाद उन लोगों ने एक दुकान पर ई रिक्शा रुकवाकर कोल्ड ड्रिंक खरीदी। उन लोगों ने आसिफ को भी कोल्ड ड्रिंक पीने को दी, जिसके बाद आसिफ की हालत बिगड़ गई। आसिफ को नशीली कोल्ड ड्रिंक पिलाने के बाद युवती और युवक ने उसकी जेब में रखे हजारों रुपए, उसका मोबाइल लूट लिया और उसको ई रिक्शा से उतारकर फरीदपुर हाईवे पर खंती में फेंक दिया और ई रिक्शा लेकर फरार हो गए। बरेली में कोतवाली से चंद कदमों की दूरी पर इस्लामिया मार्केट से चोरों ने स्टेशनरी की दुकान का ताला तोड़कर गल्ले में रखे लगभग पचास हजार रुपए से हाथ साफ कर लिया। सुबह जब दुकान मालिक दुकान खोलने आए तो उनके होश उड़ गए। उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस जांच कर चली गई। थाना किला क्षेत्र के छोटी वमनपुरी निवासी राजीव वर्मा की कोतवाली क्षेत्र में इस्लामिया मार्केट में स्टेशनरी की दुकान है। बुधवार को वह दुकान बंद करने के बाद घर चले गए। इस दौरान उनके पड़ोस में काम कर रहे मजदूरों से उन्होंने दुकान की देखभाल करने को कहा और वह चले गए। आज सुबह जब वह दुकान खोलने आए तो उनकी दुकान के ताले टूटे हुए थे और उनकी दुकान के गल्ले में रखे लगभग पचास हजार रुपए गायब थे। उन्होंने इसकी सूचना पुलिस को दी। राजीव वर्मा ने अज्ञात चोरों के खिलाफ थाना कोतवाली में तहरीर दी है। पुलिस आसपास के सीसीटीवी कैमरे खंगाल रही है। बरेली में भारतीय किसान यूनियन टिकैत गुट ने विभिन्न समस्याओं को लेकर जिला प्रवक्ता मोहम्मद इकबाल एडवोकेट के नेतृत्व में मुख्यमंत्री संबोधित जिला अधिकारी कार्यालय में सिटी मैजिस्ट्रेट को ज्ञापन सौंपा। मोहम्मद इकबाल एडवोकेट ने कहा कि शाहजहांपुर रोड से परसोना, धारूपुर तथा शाहजहांपुर रोड से सैदपुर खजुरिया, खजुरिया से ब्रह्मांड बीसलपुर रोड तक सड़कों का निर्माण मानकों के अनुसार निर्माण नहीं किया गया है। अधूरा कार्य छोड़कर जलभराव हो रहा है। परसोना में नालियों की सफाई हेतु कर्मचारी नहीं आते। मोहनपुर की वाजा नगर कॉलोनी में जनता इंटर कॉलेज है, जिसकी दो गली है। सफाई कर्मचारी सफाई करने नहीं आते और नालियों में पॉलिथीन प्लास्टिक कीचड़ भरी रहती है। बरेली में एक महिला अपने बच्चे के साथ विजनगला बिनावर जाने के लिए टेम्पो में बैठी। इस दौरान दो उचक्कों ने उसके पर्स से आभूषण चुरा लिए। महिला ने जब अपना बैग चेक किया तो उसे पता चला कि उसके पर्स से उचक्कों ने आभूषण चुरा लिए हैं। उसने अन्य सवारियों को बताया तो दोनों उचक्कों की तलाशी ली गई। उनके पास से बैग से निकाले आभूषणों को बरामद कर लिया गया। उसके बाद पब्लिक ने दोनों उचक्कों की जमकर पिटाई लगाई और उन्हें पुलिस के हवाले कर दिया। पकड़े गए युवकों ने अपना नाम सलीम और दिलशाद निवासीगण हमीदबाद बिलासपुर जिला रामपुर बताया है। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए आज उन्हें जेल भेज दिया। बरेली में एक युवती ने अपनी मर्जी से एक युवक से प्रेम विवाह कर लिया, लेकिन यह बात उसके परिवार का नगवार गुजरी। वह लोग युवती को गांव में या रास्ते में दिखाई दी तो उसे व उसके पति को जान से मार देंगे। इस मामले में महिला ने अपने पति के साथ एसएसपी से सुरक्षा की गुहार लगाई है। थाना देवरनिया के ग्राम गिरधरपुर निवासी बबली ने अपनी मर्जी से अपने ही गांव के रहने वाले वसीम अहमद से 24 मई को प्रेम विवाह कर लिया। उन्होंने निकाह पंजीकरण भी करा लिया। इस बात से उसके चाचा बाबू, चचेरा भाई इरफान नाराज हो गए। लगातार उन्हें जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। वह लोग कह रहे हैं कि अगर गांव या गांव के आसपास भी दिखाई दिए तो जान से मार दिए जाओगे। दोनों को डर है कहीं उनकी हत्या न कर दी जाए। इस मामले में आज बबली अपने पति उस्मान के साथ एसएसपी ऑफिस पहुंची और एसएसपी को प्रार्थना पत्र देकर न्याय की गुहार लगाई है। बरेली में दो बाइकों की टक्कर में घायल महिला ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। इस घटना से परिवार में कोहराम मच गया। वहीं पुलिस ने टक्कर मारने वाले वाहन को कब्जे में लेकर थाने भेजा है और चालक की तलाश शुरू कर दी है। थाना शाही के गांव धनेली की रहने वाली 45 वर्षीय राजबाला देवी के रिश्तेदार ने बताया कि 29 तारीख को अपने फुफेरे बहनोई शेर सिंह के साथ अंतिम संस्कार में शामिल होने बंजरिया लालपुर गांव जा रही थी। इससे आधा किलोमीटर पहले मोड़ पर दो बाइकों की भिड़ंत में शेर सिंह और राजबाला देवी दोनों लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। सूचना पर पहुंची पुलिस ने एम्बुलेंस की मदद से अस्पताल में भर्ती कराया, जहां राजबाला ने कल देर रात इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। बरेली कॉलेज और रुहेलखंड विश्वविद्यालय में जूनियर छात्रों से रैगिंग के मामले में यूजीसी की एंटी रैगिंग सेल ने जवाब मांगा है। दोनों मामले संस्थान की एंटी रैगिंग कमेटी को सौंपे गए हैं। जल्द ही पूरी जांच रिपोर्ट यूजीसी को भेजी जाएगी। बरेली कॉलेज में 31 मई को बीसीए छात्र ऋतिक सक्सेना ने रैगिंग करने का आरोप अमन और उसके साथियों पर लगाया था। आरोप था कि रैगिंग का विरोध करने पर अमन तोमर और उसके अन्य साथियों ने पुस्तकालय के बाहर घेर लिया था। जब वह बचने के पुस्तकालय के अंदर गया तो सभी ने अंदर आकर मारपीट की थी। इस मामले में छात्र ने चीफ प्रॉक्टर, प्राचार्य और पुलिस से मामले की शिकायत की थी। इस मामले में चीफ प्रॉक्टर स्तर से जांच की जा रही थी। अब इस मामले में यूजीसी की एंटी रैगिंग सेल ने कॉलेज प्रबंधन से जवाब मांगा है। चीफ प्रॉक्टर प्रो आलोक खरे ने बताया कि मामला कॉलेज की एंटी रैगिंग कमेटी को सौंप दिया गया है। कमेटी की जांच रिपोर्ट के बाद यूजीसी को रिपोर्ट भेजी जाएगी।